Hello everyone, welcome to crazy Gktrick. Friends, आज Ukraine crisis में एक नया मोड़ सामने आया है, जहां पर हम देखते हैं कि Russia के प्रेसिडेंट व्लादिमीर Putin ने ये डिक्लेयर किया है कि ईस्ट यूक्रेन के दो इलाके डोनेट्स्क एंड लुहांस्क अब इंडिपेंडेंट रीजन है और उनको एक इंडिपेंडेंट नेशन की तरह Russia ट्रीट करेगा। और Putin ने यहाँ पर यह भी बोला कि वो अपनी पीस कीपिंग फोर्सेस को मोबिलाइज कर रहा है ताकि इन इलाकों में पीस और सिक्योरिटी इंश्योर की जा सके। फ्रेंड्स, जैसे ही ये बात सामने आती है वैसे ही हम देखते हैं कि ग्लोबल पावर्स ने Russia की घोर आलोचना की और उसको क्रिटिसाइज करना चालू कर दिया। यूएसए ने और यूके ने साथ मिलकर सैंक्शंस लगाने की बात की है Russia पर, और यहाँ पर यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडन ने डोनेट्स्क और लुहांस्क पर economic sanction लगा भी दिए हैं। यहाँ पर यूएसए ने यूक्रेन को सपोर्ट देने की बात कही और बोला कि वो इस वक्त संपर्क में है NATO मेंबर से और आने वाले समय में हमको और भी सैंक्शंस देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर यूएन के जनरल सेक्रेटरी एंटोनियो गुटेरस ने भी Russia के स्टांस को स्ट्रांगली कंडेम किया है और ये भी बोला कि Russia का यह एक्ट यूक्रेन की सॉवरेनिटी पर अटैक है, उसकी इंडिपेंडेंस पर अटैक है। और उन्होंने यहाँ पर यूक्रेन की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को प्रोटेक्ट करने की बात की और इंटरनेशनली यूक्रेन को सपोर्ट देने की बात भी कही। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यूक्रेन की क्राइसिस आगे बढ़ती जा रही है और आने वाले समय में हमको और भी चिंताजनक स्थिति देखने को मिल सकती है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम Russia और यूक्रेन की कॉन्फ्लिक्ट को समझेंगे, उसके बाद हम समझेंगे आखिरकार Russia चाहता क्या है और साथ में यहाँ पर हम यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज के रिस्पॉन्स को देखेंगे और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे आखिरकार ये क्राइसिस कहाँ तक जाएगी और लास्ट में हम देखेंगे इंडिया का इस क्राइसिस में क्या स्टांस है। आइए सबसे पहले समझते हैं Russia और यूक्रेन की कॉन्फ्लिक्ट को। 1991 तक यूक्रेन और Russia यूएसएसआर के पार्ट थे और 91 के बाद यूक्रेन एक इंडिपेंडेंट नेशन बन जाता है। और यहाँ पर यूक्रेन और Russia के बीच 1991 के बाद कोई ज़्यादा मतभेद देखने को नहीं मिलते हैं, मगर कॉन्फ्लिक्ट चालू होती है annexation of Crimea से इन 2014। आइए इसको थोड़ा समझते हैं। 2014 में यूक्रेन के president Viktor Yanukovych European Union के साथ एक एग्रीमेंट को नकार देते हैं और उसके बाद यूक्रेन में क्राइसिस पैदा हो जाती है। एक मास मूवमेंट होता है जिसमें यूक्रेन की गवर्नमेंट ओवरथ्रो कर दी जाती है और इसके बाद Russia अपने इंटरेस्ट को सेव करने के लिए क्रीमिया को अनेक्स करती है। यहाँ पर यूक्रेन के जो फॉर्मर प्रेसिडेंट थे विक्टर यानुकोविच, उनके Russia के साथ संबंध अच्छे थे, इसलिए Russia ने अभी तक कोई अटैक नहीं किया था। मगर उनकी गवर्नमेंट गिरने के बाद यहाँ पर Russia क्रीमिया को अनेक्स करने की बात करती है और Russia की पार्लियामेंट अपनी आर्मी भेजती है। 16 मार्च को वहां पर एक रेफरेंडम कराया जाता है और 20 तारीख को फॉर्मली Russia अनेक्स कर लेता है क्रीमिया को, जो कि एक यूक्रेन का पार्ट था। और इस पॉइंट के बाद लगातार यूक्रेन और Russia के बीच संबंध खराब होते जाते हैं।
इस क्राइसिस के बाद मिन्स्क एग्रीमेंट साइन होता है between Russia, Ukraine and Organisation for Security and Cooperation in Europe, जहां पर फ्रांस और जर्मनी मीडिएट करते हैं। इस एग्रीमेंट में Russia और यूक्रेन 12 पॉइंट सीज फायर डील को साइन करते हैं, मगर ये डील कभी इंप्लीमेंट नहीं हो पाती है क्योंकि दोनों साइड की तरफ से कुछ वायलेशंस किए जाते हैं। फिर से पीस और सिक्योरिटी एस्टेब्लिश करने के लिए मिन्स्क टू एग्रीमेंट की बात की जाती है फरवरी 2015 में, जहां पर Russia, Ukraine, Organisation for Security and Cooperation in Europe के साथ साथ डोनेट्स्क एंड लुहांस्क के लीडर्स भी होते हैं, जहां पर 13 पॉइंट एग्रीमेंट साइन होता है जिसको मिन्स्क टू अकॉर्ड बोला गया। इस एग्रीमेंट में सीज फायर की बात की गई और साथ में यहाँ पर जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखे गए वो ये थे कि सेल्फ गवर्नमेंट दी जाएगी डोनेट्स्क एंड लुहांस्क को, इन दोनों एरियाज को स्पेशल स्टेटस दिया जाएगा पार्लियामेंट में, कॉन्स्टिट्यूशनली इन दोनों को रिकॉग्नाइज करा जाएगा। साथ साथ यहाँ पर डिसेंट्रलाइजेशन की बात हुई, इलेक्शन भी करवाए जाएंगे डोनेट्स्क एंड लुहांस्क में और फॉरेन आर्मीज यहाँ से विड्रॉ कर लेंगी और यहाँ पर यूक्रेन को कंप्लीट कंट्रोल दिया जाएगा इन दोनों रीजन का और अपनी बॉर्डर का भी। मगर यहाँ पर यह एग्रीमेंट भी इंप्लीमेंट नहीं हो पाता है क्योंकि Russia और यूक्रेन दोनों इस एग्रीमेंट को अपने अपने तरीके से इंटरप्रेट करते हैं। यहाँ पर Russia का कहना होता है कि यूक्रेन को डोनबेस रीजन में कॉम्प्रिहेंसिव ऑटोनॉमी देनी होगी पहले और उनको रिप्रेजेंटेशन देना पड़ेगा सेंट्रल गवर्नमेंट में, उसी के बाद Russia अपनी फोर्सेस को वहां से वापस लेगा। और दूसरी तरफ यूक्रेन का ये कहना होता है कि पहले वो कंट्रोल एस्टेब्लिश करेगा दोनों रीजन्स पे, उसके बाद वो बॉर्डर पे कंट्रोल लेगा, उसके बाद इलेक्शन कराएगा और फिर वो डोनबेस रीजन के डोनेट्स्क एंड लुहांस्क को ऑटोनॉमी और पावर देगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखते हैं कि मिन्स्क एग्रीमेंट बिल्कुल भी इंप्लीमेंट नहीं हो पाता है और धीरे धीरे यहाँ पर टेंशन बढ़ती चली जाती हैं। उसके बाद हम देखते हैं रिसेंट सिनेरियो जहां पर Russian president Vladimir Putin recognise करते हैं डोनेट्स्क एंड लुहांस्क को as an independent territories. Friends इन दोनों एरियाज में लगभग 70 टू 80 परसेंट लोग रशियन लैंग्वेज बोलते हैं और 40 टू 50 परसेंट लोग रशियन ओरिजिन के हैं, इसलिए यहाँ पर जो रिबेल लीडर्स हैं उनको Russia का प्रोटेक्शन और सपोर्ट प्राप्त है और यहाँ के रिबेल लीडर्स भी यूक्रेन से अलग होना चाहते हैं। यहाँ पर कुछ टाइम पहले से ही इन दोनों रीजन के रिबेल लीडर्स ने यहाँ के सिविलियन एरियाज को इवैक्यूएट करना चालू कर दिया था क्योंकि उनका कहना था कि उन्हें डर है कि यूक्रेन उन पर हमला कर सकता है। और साथ में यहाँ पर हमको फुल मिलिट्री मोबिलाइजेशन देखने को मिलता है इन दोनों एरियाज में और यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट की खबरें आती हैं रशियन सोल्जर्स के बीच और रिबेल्स के बीच। इस सिनेरियो को देखते हुए Russia यहाँ पर जो लोग डोनबेस रीजन से आ रहे थे उनको रिफ्यूज देता है और दस हजार रुबेल्स की मदद भी करता है। यहाँ पर Russia उनका पासपोर्ट भी बनाता है और साथ साथ यहाँ पर एलिगेशंस लगाए जाते हैं यूक्रेन पर कि वो जेनोसाइड कंडक्ट कर रहे हैं डोनबेस रीजन में और वहां के सिविलियंस की जान को खतरा है।
इन सिनारियों के पीछे वेस्टर्न कंट्रीज और यूएसए का कहना होता है कि Russia ये बातें जानबूझकर फैला रहा है ताकि उसको बहाना मिल जाए यूक्रेन के साथ वॉर लड़ने का। तो यहाँ पर हमने देखा किस तरीके से टेंशन्स बढ़ती चली जाती हैं Russia और यूक्रेन के बीच। आइए अब हम समझने की कोशिश करते हैं आखिरकार Russia यहाँ पर क्या चाहता है। यहाँ पर Russia ने अपनी कुछ डिमांड्स रखी हैं। सबसे पहली डिमांड Russia ने यहाँ पर यह रखी है कि Russia ये चाहता है कि यूक्रेन NATO का मेंबर ना बने। और उसके बाद Russia का यहाँ पर कहना है कि NATO मेंबर्स की जो एक्सरसाइजेज होती हैं वो रशियन बॉर्डर के आसपास बिल्कुल ना हो। और इन दोनों पॉइंट्स पर Russia लीगल गारंटी की बात कर रहा है NATO से और यूएसए से। साथ में यहाँ पर Russia लगातार डिनाई करता रहा है कि वो यूक्रेन से वॉर बिल्कुल नहीं चाहता है और Russia ने यहाँ पर वेस्टर्न कंट्रीज यानी कि यूएसए और NATO मेंबर्स पर एलिगेशंस लगाए हैं कि उनकी वजह से ही आज यूक्रेन और Russia के बीच टेंशन बढ़ रहे हैं, कॉन्फ्लिक्ट हो रही है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ डिमांड्स हैं जो Russia लगातार कर रहा है। तो आइए अब हम समझते हैं किस तरीके से यूएसए ने और वेस्टर्न कंट्रीज ने रिस्पॉन्ड करा है। यहाँ पर यहाँ पर वेस्टर्न कंट्रीज का कहना है कि वो कंप्लीटली सपोर्ट करती हैं यूक्रेन को। यहाँ पर जो बाइडन ने ये बोला है कि वेस्टर्न कंट्रीज और NATO मेंबर्स यूनाइटेड हैं Russia के खिलाफ और उनको पता है किस तरीके से डील करना है Russia से। यहाँ पर NATO मेंबर्स ने शिप्स और जेट्स देने की बात करी है यूक्रेन को टू डिफेंड इटसेल्फ। यूएसए और यूके भी वेपन सप्लाई कर रहे हैं यूक्रेन को। यहाँ पर जर्मनी ने मेडिकल फैसिलिटी देने की बात करी है यूक्रेन को और यहाँ पर यूएसए और बाकी कंट्रीज ने काफी सीवियर सैंक्शन लगाने की बात करी है Russia पर और ये बोला है कि इसका फाइनेंशियल बर्डन Russia नहीं उठा पाएगा। यहाँ पर यूएसए ने साफ तौर पर नहीं बताया है कि किस तरीके के सैंक्शंस वो लगाएँगे, मगर यहाँ पर यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि Russia को स्विफ्ट फाइनेंशियल सिस्टम से बाहर करने की बात हो रही है। फ्रेंड्स, स्विफ्ट फाइनेंशियल सिस्टम एक इंटरनेशनल सिस्टम है जो इंटरनेशनल बैंक्स के बीच ट्रांजैक्शन करता है और अगर इस सिस्टम से अगर Russia बाहर हो जाएगा तो उसके ट्रेड पर काफी असर पड़ेगा। यहाँ पर यूएसए ने एक्सपोर्ट कंट्रोल की भी धमकी दी है, जहाँ पर उसने बोला है कि Russia को हाई टेक टेक्नोलॉजी के एक्सेस हम आने वाले समय में नहीं देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम देख सकते हैं किस तरीके से Russia और दूसरी तरफ यूएसए एक दूसरे पर एलिगेशंस लगा रहे हैं और ये कॉन्फ्लिक्ट लगातार बढ़ती चली जा रही है, जहाँ पर पीसफुल सोल्यूशन हमको देखने को नहीं मिल रहा है। आइए अब हम डिस्कस करते हैं आखिरकार ये क्राइसिस कहाँ तक जा सकती है। यहाँ पर हम इस क्राइसिस को Cuban missile crisis of 1962 से समझ सकते हैं। फ्रेंड्स, 1962 में भी यूएसए और Russia के बीच मेजर कॉन्फ्लिक्ट देखी गई थी। यहाँ पर Russia ने क्यूबा के आइलैंड्स में अपनी न्यूक्लियर केपेबल मिसाइल्स रख दी थी और क्यूबा क्योंकि यूएसए से काफी पास है, इसलिए यहाँ पर हमको एक न्यूक्लियर वॉर का खतरा देखने को मिला था। यहाँ पर कुछ दिनों तक Russia और यूएस के बीच काफी टेंशन्स बढ़ती हुई दिखी, मगर यूएसए और Russia ने बैकडोर डिप्लोमेसी का यूज किया और एक दूसरे के कंसर्न्स को समझा और उसके बाद डिप्लोमेटिक तरीके से इस पूरी प्रॉब्लम को सॉल्व किया था। यहाँ पर Russia की डिमांड थी कि यूएसए की जो मिसाइल यूरोपियन नेशंस में रखी हुई हैं वो Russia की सेफ्टी के लिए खतरा है, इसलिए यूएसए उन मिसाइल्स को हटाए।
और फिर हम देखते हैं Russia क्यूबा से अपनी मिसाइल्स हटाता है और कुछ समय बाद यूएसए भी यूरोपियन कंट्रीज से अपनी मिसाइल्स हटा लेता है। तो इस डिप्लोमेटिक तरीके से उस क्राइसिस को सॉल्व किया गया था। हो सकता है यहाँ पर भी हमको इस डिप्लोमेटिक तरीके से ये क्राइसिस सॉल्व होते हुए दिखे, क्योंकि यहाँ पर Russia की सबसे पहली डिमांड यही है कि यूक्रेन को और बाकी जो फॉर्मर मेंबर्स हैं यूएसएसआर के, उनको NATO की मेंबरशिप ना दी जाए और NATO अपने आप को रशियन स्फेयर ऑफ इन्फ्लुएंस से दूर रखे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इस क्राइसिस का भी एक डिप्लोमेटिक सोल्यूशन हमको शायद देखने को मिले। और दूसरी तरफ यहाँ पर कुछ लोगों का ये भी ओपिनियन है कि Putin यहाँ पर अपने आप को एक स्ट्रॉन्ग लीडर की तरह प्रोजेक्ट करना चाहते हैं और साथ-साथ वो चाहते हैं कि Russia और उसके आसपास वाले रीजन में यूएसए और कोई भी दूसरी कंट्री का इन्फ्लुएंस बिल्कुल ना रहे। यहाँ पर यह बात भी निकलकर सामने आती है कि हो सकता है Russia शॉर्ट टर्म वॉर लड़े यूक्रेन से और क्रीमिया की तरह डोनेट्स्क और लुहांस्क को अनेक्स कर ले। ऐसा करने से Putin की Russia में इमेज काफी बढ़ जाएगी और Putin अपने आप को एक स्ट्रॉन्ग लीडर की तरह प्रोजेक्ट कर पाएंगे। मगर यहाँ पर यह भी आर्गुमेंट दिया जा रहा है कि Russia हो या फिर NATO हो, ये दोनों कहीं ना कहीं डिप्लोमेटिक तरीके से पीसफुली इस कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करना चाहेंगे, क्योंकि यहाँ पर Russia और यूएसए को पता है कि वॉर किसी के फेवर में नहीं रहेगा और ऐसा करने से क्राइसिस और टेंशन बढ़ेंगे और एक पीसफुल सोल्यूशन आने में और भी टाइम लग जाएगा। आने वाले समय में हम देखेंगे कि किस तरफ ये क्राइसिस जाती है। आइए अब हम डिस्कस करते हैं इंडिया का क्या स्टांस है इस पूरे क्राइसिस में। Russia के इस अनाउंसमेंट के बाद इंडिया ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग में गहरी चिंता जताई और बोला कि वर्ल्ड पावर्स को यहाँ पर संयम से काम लेना चाहिए और डिप्लोमेटिक तरीके से इस क्राइसिस को सॉल्व करना चाहिए। यहाँ पर इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव टी एस त्रिमूर्ति ने बोला कि यहाँ पर टेंशन्स को कम करना सबसे बड़ी प्रायोरिटी होना चाहिए और हमको लीगल तरीके से सिक्योरिटी इश्यूज को हैंडल करना चाहिए बिटवीन कंट्रीज, ताकि एक लॉन्ग टर्म पीस और स्टेबिलिटी आ पाए यूक्रेन में और उसके आसपास के रीजन में। यहाँ पर टी एस त्रिमूर्ति ने यह भी बोला कि सेफ्टी ऑफ इंडियंस जो इस वक्त यूक्रेन में है वो प्रायोरिटी पर है हमारी गवर्नमेंट की, और यहाँ पर इंडिया ने बीस हजार इंडियंस जो यूक्रेन में रह रहे हैं उनके लिए ट्रेवल गाइडलाइंस भी दी हैं। यहाँ पर इंडिया ने इस क्राइसिस को सॉल्व करने के लिए मिन्स्क एग्रीमेंट की बात कही और बोला कि मिन्स्क एग्रीमेंट के तहत ही फिर से नेगोशिएशंस होने चाहिए ताकि एक पीसफुल सोल्यूशन हमको देखने को मिले। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमको एक बात नोट करनी चाहिए कि इंडिया और Russia 1947 से ही काफी क्लोज फ्रेंड्स रहे हैं, इसलिए यहाँ पर इंडिया कोई भी टफ स्टांस नहीं लेगा Russia के खिलाफ। मगर फ्रेंड्स, यहाँ पर इंडिया कूटनीतिक तरीके से ही Russia और यूएसए को बैलेंस करने की कोशिश करेगा, क्योंकि यहाँ पर यूएसए भी काफी अच्छा पार्टनर है इंडिया का। इसलिए यहाँ पर हम देखेंगे कि इंडिया एक बैलेंसिंग एक्ट परफॉर्म करेगा, जहां पर वो ना यूएसए का साइड लेगा ना Russia का साइड लेगा और इस क्राइसिस को वो हमेशा पीसफुली और डिप्लोमेटिक तरीके से सॉल्व करने की बात करता रहेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने देखा किस तरीके से Ukraine crisis धीरे-धीरे बढ़ती चली गई और आने वाले समय में हमको और भी ज्यादा टेंशन्स देखने को मिल सकती हैं। I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। And till then bye bye and take care.